पिरियों बच्चो आज हम आपको संपर्दान कारथ के बार में जान कर देंगें संपर्दान कारथ किसे कहते हैं संपर्दान कारथ होता है देना संपर्दान का आर्थ होता है देना जिसे कुछ दिया जाए ये जिसके लिए कुछ दिया जाए उसका बोद कराने वाले संग्य के रूप को संपर्दान कहते हैं संपर्दान किन वक्ति चिन्य क्या है को लगता है संपर्दान में जैसे राम विखारी को दान देता है को यह पुस्तक राम के लिए है तो यहां संपर्दानकारक जैसे राम विकारी को आये तो संपर्दानकारक है अगला है आपादानकारक आपादानकारक समझा कि जिस रूप से अलगाव का बहुत हो अलग हो जाना जैसे इसका ब्रक्ति चुन्या कैस से जैसे ब्रिक्ष से पत्ते गिरते हैं ब्रिक्ष जो पत अलब होने का बाब होता है देख्षीचि पत्ते गिरते हैं आज मंसे को तिर्थर्य豆 तो यह सारे जहां पर जिस रूप से किसी व्यक्ति का संबंध पर गट किया जाता हो तो वहां संबंध का रख होता है जैसे राम की पुस्तक राम की है, इस लिए हम क्या है कि राम की पुस्तक की इसमे संबंध है संग्या के जिस रूप में किसी व्यक्ति वस्तू या दूसरे व्यक्ति वस्तू से संबंद परख्टिया जाता है और व्यक्ति चिन्ने काक एकी लगता है वहाँ पर संबंद कारफ होगा और जैसे की राम की पुस्तक राम की पुस्तक की बात की जा रही है यहां पर इसी संबंद कार्ग है अधिकर्ण कार्ग संग्या के जिस रूप से किरिया का किरिया के अधार का बोध हो उसे अधिकर्ण कार्ग कहते हैं इसका वक्ति चिन्यात है में पेपर ने पर उपर आदी जैसे पानी में मचनियां हैं और छत पर पतंग पड़ी है छत पर चार पाई पड जान होते हैं और संभोधन कारवोता है संग्या के जिस रोत में किसी को को कारा जाएब या चितावने दे जाए उसे संभोधन कारक भक्ति कि नया होते जैसे अरे आदी जैसे उदार्न है घेश्वर हम मेरी रक्षा करो आरे क्रिशना तुम कहां हो तो यह संभोधन में आता है अरे अदी इस परकार बच्चों हमारे आठ कारती आठो कारकों का पने यहां पर ध्यानपुरों को बनन सुना और मुझे आसे कि आपको समझवाए हों होंगे अमारे कारकाट होते हैं और इन सब को अपने अच्छी परकार से ज्यान से याद परना देना है